ट्रस्ट मी आज की ये वीडियो आपकी काफी जादा हेल्प करेगी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी बाते बताऊगा जो आपको काफी जादा हेल्प करेगी जिससे आपको काफी जादा मोटिवेशन मिलेगा और जिस से शायद आप खुद को emotionally heal कर सकते हो खुद को और ज़्यादा strong बना सकते हो है गाईज मैं हूँ श्रावन कुर्मा वैंशी और आप देख रहे हो स्काइल वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात बोलना चाहोगा कि अगर आप मेरे वीडियोस regular देखते हो लेकिन अभी तक भी आपने मेरे चानल को अगर subscribe नहीं किया है तो please चानल को subscribe कर लिजे क्योंकि आपके subscribe के वज़ज़ से मुझे काफी जादा motivation मिलता है अब इस वीडियो को start करते हैं अगर आप भी एक ऐसी situation में हो जहाँ पर partner आपके value नहीं कर रहा है आपके efforts के वज़़ से आपकी खुद की value कम हो रही है आप इस relationship को बचाने के लिए efforts दाल रहे हो लेकिन इससे आपकी value कम हो रही है आप जहाँ पर बात करने की कोशिश कर रहे हो वहाँ पर partner आपकी disrespect कर रहा है तो सबसे बड़ा सवाल है कि इस situation में हमें क्या करना चाहिए partner हमारी value क्यों नहीं कर रहा है partner हमारे साथ रहना पसंद क्यों नहीं कर रहा है देखो अगर मैं आपके life के story बताओ तो most of the cases में जब relationship को लेकर कोई problem चलती है तो सिरिप और सिरिप उनके life में relationship problem के अलावा कुछ नहीं बचता उनका पूरा ध्यान अगर आपका भी पूरा ध्यान केवल relationship के उपर ही है तो आप ये मान के चलो कि आपकी value कभी नहीं बड़ीगी और नहीं आप emotionally strong बनोगे अगर आप relationship problem को लेकर अपने life में completely disturb हो चुके हो उसके अलावा आपके जिंदगी में कुछ भी नहीं चल रहा है सारी चीजों को आपने खराब कर दिया है तो इससे आपकी value कैसे बड़ेगी क्योंकि एक problem के वजव से अगर आपने सभी तरफ खुद को disturb कर दिया है तो partner तो आपको एक loser ही समझेगा इससे ना तो आपका confidence बड़ेगा और ना ही partner आपसे बात करना पसंद करेगा क्योंकि अभी आप खुद में low feel कर रहे हो और low feel करने का reason यही है कि आप केवल relationship problem पर focus कर रहे हो उसके अलावा कही पर भी नहीं अगर आप अपने partner के life को थोड़ा ध्यान से देखोगे तो वो और भी जगे पर खुद को involve करके रखे हुई है उनका ध्यान कही और भी है लेकिन आपका ध्यान completely relationship के उपर है अपने relationship को center of world बना के रखा है अपने जिन्दगी का यहाँ पर problem चल रही है इस वज़े से आप disturb हो तो आप ये मान के चलो कि इस से ना तो आपका confidence बढ़ेगा ना तो self control बढ़ेगा और चहा कर भी आप उस इंसान को space नहीं दे पाओगे अब completely उस इंसान को disturb करोगे completely खुद को control ना करने के वज़े से आप खुद को उनके life में involve करोगे इससे partner आप से दूर जाने की और जादा कोशिश करेगा क्योंकि partner समझ गया कि यहाँ पे आप उनके पास ही आओगे और उनी के वज़े से आप अपने जिंदगी में खुश हो आपके जिंदगी में relationship के अलावा कुछ नहीं चल रहा है तो यहाँ पे partner तो छोड़ो अगर उनके जगे पे कोई और भी होते तो वो भी ऐसे ही करते यह एक बहुत बड़ी reality है इसलिए यह सिर्फ आपकी नहीं कई लोगों की problem है अगर आप relationship को बहुत ज़्यादा value देदोगे अगर आप relationship problem को बहुत ही ज़्यादा सोचने लगोगे उसे लेकर बहुत ज़्यादा disturb रहोगे तो आपके life completely disturbed हो जाएगी और अगर आपके life completely disturbed है तो आप valuable person कैसे बनोगे basically relationship में जो problem चल रही है इस वज़र से decide हो गया है कि आपकी कोई value ही नहीं है क्योंकि आपने खुद को वैसा बना लिया है कि एक बहुत बड़ी reality में आपको बता रहो सुनने में काफी अजीब लग सकता है आपको काफी uncomfortable feel हो सकता है लेकिन ये एक reality है अगर आप खुद को बहार निकालोगे तब भी आपके मैंन में just relationship relationship और relationship ही चलेगा जो कि आपको जिस वज़े से आपको हमेशा low feel होगा आप कभी भी खुद को comfortable feel नहीं करोगे और यही एक बहुत बड़ी problem है कि relationship problem के अलावा आपका कई और focus ही नहीं है तो आप self control कैसे करोगे और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ disrespect के साथ adjust करो ही मत अगर आपके efforts के वज़े से अगर आपके बात करने के वज़े से आपकी ही disrespect हो रही है तो महाँ पे adjust करना बंद कर दो basically सबसे बड़ी गलती हम जो करते है adjust करने की बहुत ज़ादा कोशिश करते है knowingly और unknowingly हमारा पूरा focus adjust करने पर ही होता है हम adjust करना सीख जाते हैं और अगर आप adjust करना सीख गए हो तो partner आपसे क्या करवाएगा adjust ही करवाएगा अगर आप उनकी बाते सुन रहे हो उनकी बातों के साथ adjust कर रहे हो वो अपना सारा irritation आपके उपर निकाल रहे है और वहापे आप adjust कर रहे हो तो next time partner क्या करेगा simple सा जवाब है next time भी partner अपना सारा गुसा सारा irritation आपके उपर ही निकालेगा और वो आपसे ये expect करेगा कि आप adjust करो और reality में आप adjust ही कर रहे हो अगर मैं आपको कुछ गलत बोल रहा हूँ अगर मैं आपके उपर पुरा गुसा निकाल रहा हूँ और आप वहाँ पर भी adjust कर रहे हो तो next time मैं जब आपसे मिलूगा या फिर जब आपसे बात करोगा तो मैं वैसे ही करोगा अपना सारा गुसा, सारा irritation आपके उपर निकाल दोगा इस example से मैं सिर्फ आपको इतना समझाना चाहता हूँ कि आपको इस बात को बहुत अच्छे से समझने की जरूवत है disrespect के साथ adjust करने की कोई जरूवत ही नहीं है यहाँ पर अगर आप adjust करोगे तो इससे problem ठीक नहीं होगी और नहीं आप valuable person बनोगे अपने life में partner के नजर में आप और नीचे गिरते चले जाओगे partner आपको और ज़्यादा control करने की कोशिश करेगा partner को blame करने का कोई फाइदा नहीं है अगर आप उनको blame कर रहे हो कि आपको time नहीं देते हैं आपके साथ time spend नहीं करते हैं आपके ओपर गुसा निकालने का मौका आप खुद दे रहे हो adjust करने की कोई जरूवत नहीं है जहाँ पर आपकी disrespect हो रही है वहाँ पर आपको पीछे हटना ही होगा अगर आप वहाँ पर भी पीछे नहीं अट रहे हो अगर आप वहाँ पर भी खुद को कंट्रोल नहीं कर रहे हो तो काफी जादा possibilities है कि partner आपकी respect कभी नहीं करेगा partner को कोई फरक नहीं पड़ेगा कि आप उनके life में हो या फिर नहीं हो क्योंकि partner को इबात पता है कि आपके आपने relationship को बहुत ज़दा value दे दिये आप relationship के बिना रही नहीं सकते किसी भी अपके life के किसी भी part को value देना importance देना बहुत अच्छी बात है लेकिन किसी भी एक चीज को या फिर relationship को जिन्दगी बनाना बहुत गलत बात है अगर आप खुद पे control नहीं कर पा रहे हो self control नहीं है वो क्यों नहीं क्योंकि आपने relationship problem पर ही पूरा focus किया है आपके life में to be honest with you आपके life में relationship के अलावा भी बहुत जादा problems चल रही है लेकिन उन problems को solve करने के जगे आप सिर्फ relationship की problem को लेकर बैटे हो वो relationship की problem ऐसे solve नहीं होगी अगर वो इंसान आपके disrespect कर रहा है तो वहाँ पे आपको पीछे हटना ही होगा आप पीछे कब हटोगे आप पीछे कैसे हटोगे क्योंकि पीछे हटना भी बहुत मुश्किल है आप पीछे तब ही हट पाओगे जब आप अपने life में दूसरी जगव पर भी focus कर रहे हो आज मैं बहुत deep बात है आपको बता रहा हूँ यह जानना इन बातों को follow करना अपने life में लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अगर आप बस relationship स्रिप relationship और स्रिप relationship को लेकर चलोगे तो trust me आप कही के नहीं बचोगे बहुत ज़्यादा problem होगी, irritation होगा आपको उसके अलावा कुछ भी नहीं पार्टनर आज भी आपको लेकर uncomfortable है, कल भी आपको लेकर uncomfortable रहेगा, पार्टनर को आज भी फरक नहीं पढ़ रहा है, कल भी फरक नहीं पढ़ेगा क्यूंकि आपने उस इंसान को वैसा बना दिया है मैं आपको demotivate नहीं कर रहा है, मेरा वो काम नहीं है, reality आपको बता रहा हूँ क्यूंकि आपके लिए reality जानना सबसे ज़्यादा जरूरी है आप अपने आपको कही और busy करो, आप अपने life को कही और लेकर जाओ, ये काफी ज़्यादा normal लगता है लेकिन जिस तरीके से मैंने आपको explain किया है, इस वज़े से शायद आप समझ गया होंगे, ठेक exactly है आपको अपने जिंदगी में, कहाँ पर focus करने की जरूरत है, और कहाँ पर आपको adjust नहीं करना है अगर आप अपनी problem directly call पर मुझे discuss करना चाहते हो, तो paid consultation के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर या फिर whatsapp पर message कर सकते हो इसी तरह के और भी amazing videos देखने के लिए चैनल को जरू subscribe करना